2023 फिल्म डस्ट्री में प्यार के लिहास से बड़ा मनूस साबित हुआ ऐसे कई आक्टर्स रहे जिनका बसा बसाया घर इस साल उजड़ गया बॉलिबूड हो या टीबी इंडस्ट्री इस साल कई जोडियों के दिल तूटे तो कईयों का तलाक हो गया किसी की शादी दो साल में खत्म हो गई तो कोई 24 साल बाद अलग हो गया तो चलिए रिवाइंड करते हैं 2023 को और बताते हैं आपको कि किस जोड़ी ने इस साल एक दूसरे को तलाक दे दिया सुहल खान सीमा सचदेव तूट गई 24 साल पुरानी शादी इस साल खान परिवार में जहां बड़े बेटे अरवाज ने दूसरी शादी रचाई तो वहीं इस साल सुहल खान और सीमा सचदेव का तलाक हो गया दोनों ने लब मेरिज की थी खबरों के मताबिक लंबे वक्स से पती पतनी अलक रह रहे थे इसके बाद इस साल दोनों ने एक दूसरे को तलाक दे दिया बॉलिवुट के टॉप एक्टर नवाज उद्दीन और उनकी पतनी अल्या के बीच इस साल बड़ा बवाल हुआ अल्या ने नवाज के घर पर कबजा कर लिया लंबे जगड़े के बाद आखिरकार दोनों ने तलाक ले लिया तलाक लेते ही आल्या की जिंदगी में ने शक्स ने भी एंप्री मार ली तीबी एक्ट्रेस चारू असोपा और शुश्मता सेन के भाई राजीब सेन ने भी इस साल आट जून को ओफिशिली तलाक ले लिया चार साल की शादी के बाद दोनों ने अलग होने का फैसला किया हलाकि दोनों मिलकर अपनी बेटी की पैरेंटिंग करेंगे तेरा साल की शादी के बाद एक्च्ट्रस बर्खाविस्ट और इंडर नील सेन गुपता ने इस साल के शुरुआत में तलाक लेनी की खबर को कंफर्म किया पिछले दो सालों से अलग रहे रहे थे दोनों की एक 11 साल की बेटी भी है टीबी की अंगूरी भाबी शुबांगी अत्रे और उनके पती प्यूश पूरे करष्टा इस साल खत्म हो गया दोनों 19 सालों तक पती-पत्नी के रूप में रहें पिछले एक साल से दोनों अलग रह रहे थे शुबांगी की एक बेटी भी है जिसे उन्होंने तलाक के बाद विदेश पढ़ने के लिए भेज दिया है कनिका महेशुरी अंकुर दिया और बाती की एक्टरस कनिका महेशुरी ने 11 साल के बाद अपने पती अंकुर से अलग होने का फैसला ले लिया दोनों साल 2024 में कानुनी रूप से तलाक लेंगे उनका एक 8 साल का बेटा भी है कहा जा रहा है कि दोनों पिछले 4 सालों से अलग रह रहे थे करनवीर महरा और निदी सेट टीवी आक्टर करनवीर महरा और निदी सेट का भी तलाक हो गया है उन्होंने दो साल पहले ही गुरुद्वारे में शादी रचाई थी लेकिन आपसी अन्वन की वज़े से इस साल दोनों एक दूसरे से अलग हो गए कुशा कपिला और जो रावर सिंग अहलूगा लिया इशा कोपिकर टीमी नारंग बॉलिबुट की खलाज गल इशा कोपिकर ने हाल ही में अपने बिजनसमन पती टीमी नारंग से तलाक ले लिया साल 2023 के खत्म होने से चन दिन पहले ही दोनों अलग हो गए इशा ने इस बात की खबर किसी को कानू कान नहीं होने दी 14 साल बात दोनोंने अपनी शादी को खत्म कर लिया राहूल महाजन और नतालिया इलीना राहूल महाजन ने साल अपनी तीसरी बीबी नतालिया को तलाक दे दिया राहूलने 2018 में ही शादी रचाई थी लिकिन उनकी ये शादी भी काम्याब नहीं हो सकी और फाइनिली दोनों ने तलाक ले लिया हनी सिंग शालनी तलवार सिंगर और रैपर हनी सिंग भी साल अपनी पत्नी शालनी तलवार से अलग हो गए है शालनी ने हनी सिंग पर गरेल हुएंसा और मारपीट का आरोप लगाया कोट में अमामला खूब उचला और अकरकार जजज ने उनके तलाक पर महड लगा दी